नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सवाल आना है कि सिंटेक्स इंडस्ट्रीज का क्या होने वाला है, क्या शेयर होल्डर्स को कुछ मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला है, जिन्होंने Investment किया उसका क्या होने वाला है। तो न्यूज़ में बता दूं आपको चीज़ें क्या है नहीं है। सिंटेक्स इंडस्ट्रीज और सिंटेक्स प्लास्टिक दोनों अलग अलग कंपनी है। ये 2017 में डीमर्ज हुई थी। सिंटेक्स इंडस्ट्रीज जो है वो स्पिनिंग और टेक्सटाइल बिजनेस में है, सिंटेक्स प्लास्टिक जो है प्लास्टिक बिजनेस में है। इसकी भी हालत ख़राब है, मेनली इसकी बात हो रही है, इसको जो है बेचने की तैयारी है। मेनली बेचने की तैयारी है मतलब एनसीएलटी में है, जो लेंडर्स हैं उनको पैसे चाहिए, तो जाहिर सी बात है एसेट बिकेगी और उसके बाद पैसे जो है मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना, सिंटेक्स इंडस्ट्रीज में खास करके, सिंटेक्स प्लास्टिक की बात नहीं कर रहा हूँ, इसकी हालत बहुत ख़राब है, इन्वेस्ट बिल्कुल मत करना। इसमें भी इन्वेस्ट मत करना, क्योंकि यहाँ पे कोई मान लो सेल कर रहा है तो कोई बाई कर रहा होगा, बाई बिल्कुल मत करना। यहाँ पे मैं न्यूज़ दिखा दूँ आपको, सिंटेक्स इंडस्ट्रीज में जो है कुछ निकला है, मतलब जो न्यूज़ है वो पहले ही निकल चुका है। मैं ऑलरेडी पहले से ही बोल रहा था, आपको बस ध्यान रखना है कि ये चीज़ मत देखनी है आपको। ये चीज़ मतलब ये थ्री रुपीज़ का शेयर था, फिफ्टीन रुपीज़ का हो गया है, ये मत देखना है। Investment का मतलब सिंपल फॉर्मूला होता है, आप किसी भी टाइम बाई करो, कंपनी आपको पैसे बना के दे। ऐसा नहीं बोल सकते कि मैंने यहाँ बाई किया है यहाँ मैं निकल गया। अगर आप यहाँ निकले हो, मैं मान के चल रहा हूँ आप एटीन रुपीज़ पे निकले हो, तो किसी ने बाई किया होगा, तो जो ऊपर में बाई कर रहा है वो नीचे वाले सबका पैसा पे कर रहा है, तो वो ध्यान रखना। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप कोई सी भी कंपनी जो आपको चलती हुई दिखती है वो अच्छी है, तो वो ध्यान रखना। पैसे आपको बचाने हैं तो जैसा आपको डीएचएफएल में हुआ था, सिंपल समझो दोस्तों, आपके पास इक्विटी शेयर्स है, आप कंपनी के मालिक हो, कंपनी का मालिक ही डूब रहा है तो आप भी डूबोगे, कोई दूसरा जो है ऑप्शन नहीं है आपके पास। पहली प्रायोरिटी बनती है लेंडर्स की, जिन्होंने पैसे दिए होते हैं कंपनी वाले को, उनको पैसे लेने होते हैं, तो जो भी एसेट बिकता है पहले पहले उनको जाएगा, उसके बाद आपको आएगा। तो वैसा कुछ सीन है नहीं कि आपको कुछ ना कुछ मिलने वाला है। जो एसेट बिकता है या जो भी कंपनी खरीदती है, मान लो रिलायंस खरीद रही है, जो भी पैसे में खरीदेगी उस पैसे से जो है सेटलमेंट होने वाला है लेंडर्स का, जिन्होंने पैसे पे किए। तो सिंपल टर्म में ये समझो, डीएचएफएल में ये हुआ था, डीएचएफएल बिका है लेकिन जो पैसा मिला है वो गया है लेंडर्स, जिसने डीएचएफएल को Loan दिया हुआ था, जिसने एनसीडीज ली हुई थी डीएचएफएल के। तो सिंपल टर्म में ये समझो। तो यहाँ पे रिलायंस जो है ये लेने वाली है, यहाँ पे देखो, the report says that RIL offer if accepted will leads to existing equity share be written off. Written off का मतलब होता है जैसे आपका डीएचएफएल में हुआ है वैसे ही होगा, आपका इक्विटी का वैल्यू बिल्कुल जीरो, वो आपके पोर्टफोलियो से निकल जाएगा। Demat अकाउंट में पड़ा रहेगा किंगफिशर की तरह, कोई बायर नहीं कोई सेलर नहीं, बिल्कुल उसका वैल्यू जो है बिल्कुल जीरो हो जाएगा, जैसे आपका डीएचएफएल का हुआ है। वो ध्यान रखना, बिना सोचे समझे विदाउट किसी चीज के Investment करना जो है सुसाइडल हो सकता है। यहाँ पे आप अंडू नहीं कर सकते, या पैसा बनता ही नहीं बनता, वो चीज़ ध्यान रख लेना। यहाँ पे यहाँ पे देख लो, the largest share holders data source that individual investors, यहाँ पे आप देख लो with up to two lakh capital are seventy four percent stake in the company. मतलब रिटेल इन्वेस्टर जो है आपका 74% कंपनी का होल्डिंग लेके बैठा हुआ है। ना उसको मैनेजमेंट का पता है, ना चीज़ें पता है कंपनी कैसे वर्कआउट करती है, उन्होंने बस शेयर लेके बैठा हुआ है। जो प्रमोटर है वो ऑलरेडी वाइप्ड आउट हो चुके हैं या फिर निकल चुके हैं। तो सिंपल टर्म में ये समझो, बता दिया है। Retail investor have been buying most of the stocks going into a such resolution proceeding into the hope that finds next Ruchi Soya. मैं आपको रुचि सोया का भी एग्जांपल बोलता हूँ आपको। ये बोल रहे हैं कि रुचि सोया में जो हुआ था आपका वैसा होने वाला है, but most of the resolutions are lending to equity right of like DHFL। होता क्या है रुचि सोया का मैं एग्जांपल बोलता हूँ आपको। रुचि सोया को मैं यहाँ पे आपको, यहाँ पे रुचि सोया तो मैंने खुद देखा हुआ है, चीज़ें क्या हुई है मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पे यहाँ पे जो है आपको ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन रुपीज़ का स्टॉक था, ये ऑलमोस्ट गया हुआ है नाइन हंड्रेड के आसपास है। मेरे इन्वेस्टर के पास एट्टी थाउजेंड शेयर्स था फोर्टीन रुपीज़ पे, एट्टी थाउजेंड शेयर्स था फोर्टीन रुपीज़ पे। जब रुचि सोया का क्या बोलते हैं पतंजलि ने एक्वायर किया, हंड्रेड शेयर पे वन शेयर मिले हैं, अभी भी उसका बाइंग प्राइस जो है ऑलमोस्ट वो बता रहा है फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास है। तो मैंने फोर रुपीज़ से अपर सर्किट लगते हुए देखा है रुचि सोया में, लेकिन जिनके पास शेयर्स हैं उनको पता होगा रुचि सोया का वैल्यू, रियल वैल्यू क्या है। आपको लग रहा होगा फोर रुपीज़ का स्टॉक जो है वो हो गया सिक्सटीन हंड्रेड का, वो जो है बिल्कुल भी नहीं हुआ है। जो आपका रिजोल्यूशन प्लान था उसके हिसाब से हंड्रेड शेयर्स पे आपको वन शेयर मिला है, इसको इसने डीलिस्ट नहीं किया, बस ये जो है अच्छी बात है, बाकी जो है सब कुछ वैसा ही था। तो समझ गए, एक दो कंपनी ऐसी होती है वो भी आप बैठे हुए हो, अभी कॉस्ट टू कॉस्ट नहीं आया हुआ है। फोर रुपीज़ से आपस सर्किट लगना स्टार्ट हुआ था, नाइन्टी फाइव परसेंट शेयर्स पतंजलि के पास थी, वो उसने ऑलमोस्ट जो सर्किट खोला हुआ है वो खोला हुआ है एट हंड्रेड रुपीज़ पे। मतलब फोर रुपीज़ से आप बाइंग करना चाहते हैं कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि प्रमोटर के पास स्टॉक था वो सेल करना चाहिए नहीं रहा था, जो रिटेलर के पास स्टॉक थे वो सेल कैसे करता, वो फोर्टीन रुपीज़ का बाइंग है, हंड्रेड पे एक शेयर मिला, उसका बाइंग प्राइस फोर्टीन हंड्रेड का है, तो वो कैसे सेल करेगा। अभी भी जो है रुचि सोया नाइन हंड्रेड पे है, लेकिन इन्वेस्टर का लॉस है। चीज़ें समझ गए? तो यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रख लेना, जो भी आप स्टॉक्स में आते हो ये चीज़ मत देखो कि ये थ्री रुपीज़ का था फिफ्टीन रुपीज़ का हो गया, मैंने बीच में निकाल दिया। ये सब जो है स्टोरीज हैं, जिसने ऊपर बाई किया होगा उसने नीचे वाले सबका पैसा पे किया है, चाहे आप हो, मैं हूँ, कोई और हो। तो हमेशा कंपनी वो चूज़ करना जो कंपनी किसी भी प्राइस पे आप बाई करो वो जो है आपको, या फिर आपको समझ, समझ होनी चाहिए कंपनी की, आप किसी भी प्राइस पे बाई करो, यहाँ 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 बाई करो, कंपनी आपको रिटर्न बना के दे नेक्स्ट थ्री इयर्स फाइव इयर्स में। कंपनी को अर्निंग करने दो, कंपनी का अर्निंग आपको स्टॉक प्राइस पे दिख जाएगा। किसी भी प्राइस पे बाई करो आप, कहीं भी बाई करो, A B C D X Y Z कहीं भी बाई करो आप, हमको हमेशा प्रॉफिट मिलने वाला है। तो कंपनी हमेशा ग्रोथ होनी चाहिए, चीज़ें क्लियर होनी चाहिए आपको क्या कर रहे हो नहीं कर रहे हो। छोटा अमाउंट है तो आप देखो कि अमाउंट कैसे इंक्रीज कर सकते हो। आप ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो जहाँ से कुछ भी आने के चांसेस नहीं है, हिट एंड ट्रायल मेथड है आपका, लगाया चल गया चल गया, नहीं चला तो फिर राइट ऑफ। तो वो चीज़ ध्यान रख लेना, पैसा छोटा है इसलिए आपको वैसा लगता होगा कि ठीक है मैं रिस्क ले सकता हूँ, और ये आदत रही आपकी तो बड़ा पैसा भी आएगा तो ऐसे ही करोगे, तो वहाँ पे high risk high reward game होगा आपका, एक तरह से गैम्बलिंग करोगे हिट एंड ट्रायल मेथड में। तो देख लेना क्या करना नहीं करना, बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है। मैं लाइव में बहुत पहले से बोल रहा हूँ, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मतलब बिल्कुल भी नहीं। जो कंपनी एनसीएलटी में जाती है उसको आप छोड़ दें, बिल्कुल छोड़ दें आप, बिल्कुल इन्वेस्ट नहीं करना आपको, समझ गए। तो दोस्तों मैंने बता दिया है, जिनके पास शेयर्स हैं अगर निकलने का मौका मिलता है तो निकल जाना। फिर से अपर सर्किट लगता है, मान लो फिर से ये न्यूज़ कैंसिल हो गया, फिर नया न्यूज़ आता है, तो आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि दूसरी कंपनी आएगी तो राइट ऑफ नहीं होगा, होगा ही होगा। तो आप जो है यू टर्न मत ले लेना, सिंपल है, एक फिलॉसफी अपनाओ, एक चीज़ें अपनाओ, उस पर Investment करो, चीज़ें सही रहेंगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat अकाउंट लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता हो, मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहाँ पर आके पूछ लेना। Sir social media site Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ मेरे को Learning Mirror दिखे, ज्वाइन करो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।